नमस्कार दर्शकों, मैं आकांक्षा MNS NEWS LIVE से आप सभी दर्शकों का स्वागत करती हूँ। भंडारा जिले के साकोली वन विभाग के अधिकारियों को मनमानी कारोबार से बड़ी सुर्खियां बटोर रहा है। आए दिन अनियमितता के वजह से वन परीक्षण के आम जनता को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। MNS NEWS विकट एक महीने से साकोली वन विभाग के विविध कामों पे पैनी नजर रखे हुए है। किन्ही और पाथरी के रुफन के लिए खोदे गए गड्ढों में भी भारी अनियमितता का मामला सामने लाया है। उसी तरह अब साकोली वन परीक्षण के उमरी वन क्षेत्रों में भी गड्ढे खुदाई में मजदूरों का आर्थिक शोषण किया जाने के पुख्ता खबर है। अनियमितता के मामले उजागर होने के उसी तरह अब साकोली वन परीक्षण के उमरी वन क्षेत्र में भी गड्ढे खुदाई में मजदूरों का आर्थिक शोषण किया जाने के भी पुख्ता खबर है। अनियमितता के मामले उजागर होने के भी बावजूद वन विभाग के वरिष्ठ अधिकारी चुप्पी साधे बैठे हैं। अब तक कोई कार्रवाई न होने से वन विभाग के वरिष्ठ अधिकारी साकोली के आरएफओ आरती उके आम आदमी की शिकायतों को सुनती ही नहीं, बल्कि आम आदमी के साथ बदसलूकी से पेश आने के भी आरोप है। क्या जिले के वन अधिकारी साकोली के वन विभाग में हो रहे धांधली की जांच करके आरएफओ आरती उके और उसकी टीम पर कार्रवाई करेगी? आइए देखते हैं हमारे भंडारा ब्यूरो चीफ निषाद लांजेवार की स्पेशल रिपोर्ट।
साकोली वन विभाग काफ़ी सुर्खियाँ बटोर रहे हैं, भ्रष्टाचार में लिप्त है, अधिकारियों की मनमानी है, आरएफओ की बहुत बड़ी मनमानी कारोबार वहाँ चल रहा है। आरएफओ वहाँ आरती उके जो एक महिला अधिकारी है, उनके मनमानी रवैये की वजह से पूरा का पूरा रेंज ऑफिस त्रस्त है, मजदूर भी त्रस्त है, कर्मचारी भी त्रस्त है। कई बार भ्रष्टाचार के मामले सामने आने के बाद में भी आम आदमी के साथ में उनका संबंध अच्छे नहीं होने की वजह भी ये बताई जा रही है। कहते हैं कि ये वन अधिकारी किसी भी आम आदमी की बातें सुनने के लिए तैयार नहीं होती है, कॉमन आदमी की बात सुनने के लिए बिल्कुल मैं तैयार नहीं, स्पष्ट रूप से आरती के आरएफओ कहती है। तो क्या ये अधिकारी केवल और केवल कुर्सी पर बैठने के लिए हैं? क्या आम आदमी की बातें सुनने के लिए ये अधिकारी नहीं है? क्या आम आदमी किसकी तरफ जाएगा? आम आदमी आखिर अपनी अपने जो समस्या है आखिर किसकी तरफ ये करेंगे, मनाएंगे? साकोली रेंज के अंदर बिना परमिशन से बड़े मात्रा में सागौन के पेड़ भी काटे जा रहे हैं। एक नहीं अनेक के अने, अनेक भ्रष्टाचार के मामले सामने आने के बावजूद भी भंडारा जिले के वनाधिकारी, फॉरेस्ट विभाग के सीनियर ऑफिसर्स अभी तक इनके तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा है। इसका मतलब है क्या ये हम आम आदमी ये समझ में आ, समझे कि भंडारा जिले के सारे के सारे वनाधिकारी इस भ्रष्टाचार के मामले में लिप्त है? क्या जो मजदूरों का शोषण किया जा रहा है, मजदूरों का, मजदूरों को जो मजदूरी कम दी जा रही है और रिकॉर्ड पर ज़्यादा मजदूरी दिखाई दी जा रही है, बोगस मजदूर दिखाई जा रहे हैं, क्या इस मामले में भी ये आरएफओ से लेकर वरिष्ठ अधिकारी लिप्त है? ये इसमें शंका व्यक्त की जा रही है। भंडारा जिले के साकोली वन विभाग के अंदर काफ़ी भ्रष्टाचार का मामला सामने आते जा रहा है। साकोली वन परिक्षेत्र अधिकारी के मनमानी कारभार से साकोली तहसील के अंदर, साकोली रेंज के अंदर गड्ढे खुदाई के अंदर जो स्टेट कैंपा योजना है, राज्य राखी योजना है, उस तरह के, उस योजना के अंदर काफ़ी मात्रा में भ्रष्टाचार के मामले सामने आते आते जा रहे हैं। हमने लगातार MNS news के माध्यम से कई बार ये घोटालों को उजागर करने के लिए पब्लिक के सामने ये मामले लाए हैं, लेकिन पिछले विगत एक महीने से ये मामले उजागर होते आ रहे हैं, लेकिन वन विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों के माध्यम से अभी तक के कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। पता चला कि वरिष्ठ अधिकारियों की तरफ से आ, कुछ लेटर्स संबंधित वन परिक्षेत्र अधिकारी को दिए गए, लेकिन जो आरिफ हो वहाँ के साकोली के, के मगरूर रवैये की वजह से अभी तक के संबंधित अधिकारियों के माध्यम से या संबंधित विभाग की कोई जाँच नहीं हो रही है। अभी तो मामला सामने आते रहा, किनी, पाथरी, इनके मामले हमने सामने लाए, लेकिन भ्रष्टाचार का मामला इतना मतलब आगे जाते जा रहा है कि पूरी रेंज भ्रष्टाचार के मामले में लिप्त है। हमने कोशिश की, हमने जांच करने की कोशिश की, साकोली वन परिक्षेत्र के अंदर उमरी वन क्षेत्र जो है, उस उमरी वन क्षेत्र के अंदर जैसे कि उदाहरण के तौर पर सुकड़ी, महालगा, गोंड उमरी, यहाँ पर भी काफ़ी मात्रा में गड्ढे खुदाई में भ्रष्टाचार किए जाने की आशंका व्यक्त की जा रही है। मजदूरों का शोषण किया जा रहा है। सुकड़ी में अगर देखा जाए तो सुकड़ी में आ, सरकारी नियम के अनुसार मजदूरों को मजदूरी नहीं दी गई है। बाईस रुपये तिरपन पैसे सरकारी रेट होने के बावजूद भी केवल और केवल उन्नीस रुपया प्रति गड्ढा मजदूरों को दिया गया और केवल और केवल सत्रह गड्ढे, दिन भर के सत्रह गड्ढे खोदने का आ, केवल अधिकार मजदूरों को दिया गया। कानून कहता है, एक नियम कहता है कि अगर आपको गड्ढे के माध्यम से देना है तो बाईस रुपये तिरपन पैसे मजदूरी देना है और दिन भर कितने भी मजदूर मतलब ये कर सकते हैं। सरकारी नियम है कि तीन सौ इकतालीस रुपये के हिसाब से उससे डेढ़ गुना अगर मजदूर की कार्य क्षमता है, काम करने की क्षमता है, उसके डेढ़ गुना भी मजदूरी पा सकता है। लेकिन वहाँ के उम्र के जो बीट गार्ड जो है और वहाँ के जो आरओ है, उनके मनमानी रवैये से मजदूरों का उनके अधिकार से वंचित उनको रखा गया। मामला सुखड़ी का भी है। उसी तरह 25 हेक्टेयर में महालगांव में भी गड्ढे खुदाई का काम किया गया, लेकिन उस गड्ढे खुदाई के काम में भी अनियमितता बरती गई है। उसी तरह से गोंड उमरी का भी मामला सामने आ रहा है। MNS NEWS लगातार इस मामले पर, मामले को उजागर करने की कोशिश कर रही है। MNS NEWS का एकमात्र उद्देश्य है कि मजदूरों का आर्थिक शोषण जो हो रहा है, मजदूर, मजदूरों को उनके उनके मेहनत का मेहनत तमा मिलना चाहिए और जिन्होंने गैर व्यवहार किया, भ्रष्टाचार किया, बोगस रिकॉर्ड बनाए, उन अधिकारियों के ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए, यही हमारी मांग है। मैं Nishad Lanjiwar, MNS news, Bhandara.
MNS news live की खबरें देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS Hindi app download करें और हमारे channel को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।